Hello dear student, welcome to my channel. आइए इस वीडियो में हम लोग KVS periodic test one class eight mathematics का ओरिजिनल पेपर का सॉल्यूशन देखते हैं। और यह क्वेश्चन जो है केवीएस पटना जोन का है। जो भी स्टूडेंट इस पेपर को दिए हैं वो प्लीज़ आंसर मिला लें, या तो आने वाले जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हो वो भी इस पेपर को एक बार प्रैक्टिस कर लें। तो देखते हैं किस टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ और उसका सोल्यूशन क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे आपको फोर्टी मार्क्स का क्वेश्चन होता है प्रेडिक्ट पी टी वन में, और टाइम दिया जाता है डेढ़ घंटा, ठीक है। ये सभी फॉर्मेट पता ही है। इसमें आपको सेक्शन भी बटा हुआ है। सेक्शन ए में आपका वन मार्क्स का क्वेश्चन है, सेक्शन बी टू मार्क्स का क्वेश्चन दिया हुआ है, और सेक्शन सी थ्री मार्क्स का, और सेक्शन डी फोर मार्क्स का क्वेश्चन दिया हुआ है, और सब में अलग अलग क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन दिए हुए हैं। चलिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं सेक्शन ए का। Write multiplicative inverse and additive inverse of minus five. देखिए मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो होगा वो आंसर हो जाएगा। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में कोई भी नंबर जो होता है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में बन जाता है, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में हो जाएगा, ठीक है। देखो तो माइनस फाइव को समझना है, माइनस फाइव बाई वन, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कितना लिखना था, माइनस वन बाई फाइव, ठीक है। कोई स्टूडेंट इसका ऐसे भी लिख सकते हैं वन बाई माइनस फाइव, तो उनका भी सही हो जाएगा। और इसी में एडिटिव इनवर्स दिया हुआ है, तो एडिटिव इनवर्स में जो होगा ओनली पॉजिटिव टू नेगेटिव होगा और नेगेटिव टू पॉजिटिव, मतलब पॉजिटिव दिया रहेगा तो नेगेटिव कर देना है, नेगेटिव तो पॉजिटिव। तो देखिए नेगेटिव में दिया हुआ है माइनस फाइव, तो इसका एडिटिव इनवर्स पॉजिटिव में फाइव होगा। तो इस तरह के आंसर देना था आपको। चलिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन में क्या है, आपको सोल्व करना है सेवनटीन प्लस सिक्स पी, तो इसको आगे बढ़ाइएगा। तो देखिए यहाँ पर सिक्स पी छोड़ दीजिएगा और सेवनटीन को आर एच एस के साथ साइड में ले जाना है, तो नाइन पहले से है, नाइन माइनस सेवनटीन कर देना है। तो यहाँ से बढ़ाइए, सिक्स पी इक्वल टू कितना हो गया, यहाँ जब घटाइएगा तो आपका हो जाएगा एट, माइनस एट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से पी जब लिख लेगा तो सिक्स जाकर डिवाइड कर देगा, तो माइनस एट बाई सिक्स, इसको रिड्यूस कर लीजिए तो हो जाएगा माइनस फोर और थ्री। तो पी का फाइनल आंसर आ गया माइनस फोर बाई थ्री। जिनका भी आंसर आ रहा है सही है, ठीक है। चलिए सेकंड हो गया। उसके बाद है third number, what is regular polygon, give examples. Regular polygon बोलेंगे या simple close curve which made of equal line segment. देखिए इक्वल लाइन सेगमेंट से जो बना होता है इसको डिफाइन करना था। Equal line segment, equal line segment से जो फिगर बनेगा, इक्वल लाइन सेगमेंट से जो सिंपल क्लोज फिगर बनेगा, उसी को हम लोग रेगुलर पॉलीगन कहते हैं। और गिव एग्जाम्पल में जैसे आप देख सकते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल एक दे सकते थे एग्जाम्पल, इक्विलेटरल, इक्विलेटरल ट्रायंगल देखिए तीनों साइड इसमें क्योंकि बराबर होती है, इसलिए रेगुलर पॉलीगन में एग्जाम्पल में इक्विलेटरल ट्रायंगल देना है। स्क्वायर दे सकते थे आप, ठीक है, इस तरह के आप दे सकते हैं। आप रोम्बस भी दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद रेगुलर ऑक्टागोन, रेगुलर हेक्सागोन, बहुत सारे एग्जाम्पल आपके हैं, दे सकते हैं। सबसे पहले एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ही दे देना, ठीक है, सही रहेगा। चलिए, what is the sum of the measure of the angles of convex quadrilateral, will this property hold the quadrilateral is not convex. देखिए यहाँ दिया हुआ है, what is the sum of the measure of the angles of convex quadrilateral. तो सम, टोटल सम क्या होता है कन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल में, वो हो जाएगा आपका 360 डिग्री। क्या बोलेंगे, 360। What is the sum of the angle, answer हो जाएगा 360 डिग्री। और will this property hold for the quadrilateral is not in convex, yes. अगर कन्वेक्स नहीं होगा तो फिर उसमें भी आपको करें कि यस, दोनों में सम, मतलब किसी भी तरह का क्वाड्रिलेटरल दिया रहेगा उस समय सारे एंगल का सम, इंटीरियर एंगल का सम कितना होगा आपका 360 होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद है बी नंबर, 2 मार्क्स का क्वेश्चन है, represent on the sun number line, number line पे सारे रिप्रेजेंट करना है। तो देखिए सबसे पहले अगर नंबर लाइन ऐसे बना लेना है आपको, देखिए यहाँ पे कुछ नेगेटिव है और कुछ पॉजिटिव भी है, ठीक है। यहाँ से हम जीरो ले लिए, आपको दिखाना है three by eight, three by eight, तो थ्री बाई एट है तो सबसे पहले क्या करेंगे, इक्वल इक्वल घर लेंगे 1 और 2, यहाँ से लेंगे minus one minus two minus three, ऐसे इक्वल इक्वल स्पेस से हम ले लिए, बोला घर बना लिए। अब देखिए थ्री बाई एट है, थ्री बाई एट है तो सभी, सभी घर को हम लोग एट बाई एट है तो एट पार्ट में डिवाइड करना है, that means seven line draw करना है। तो देखो one one two three four five six seven, ऐसे one two three four five six seven इस तरह का। इधर भी one two three four five six seven, इधर भी one two three four five six seven, ऐसे करके हम लोग कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ से count three by eight, three by के काउंट करिए वन वन टू थ्री, यहाँ करेंगे तो ये जो लाइन दिखाई दे रहा है ना, ये लाइन आपका थ्री बाई एट हो जाएगा, ये थ्री बाई एट हो जाएगा। मान लें कि पॉइंट पी है ये, चले सेवन बाई एट हो जाएगा तो थ्री के बाद से सेवन बाई एट कहाँ गया, यहाँ आ गया, ये पॉइंट आपका सेवन बाई एट हो जाएगा। मान लें कि ये क्यू है तो ये सेवन बाई एट हो गया, समझ गए ना। चलिए मतलब कि जब ब्लॉक को डिवाइड करेंगे उसमें एक लाइन कम ड्रॉ करना है, तब जाके उतना स्पेस बन जाएगा, मीन्स एट घर बन जाएंगे। उसी तरह देखिए थ्री हो गया पॉजिटिव, नेगेटिव में चलिए minus nine by eight count कीजिए, यहाँ पर जीरो से यहाँ जीरो हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और नौ यहाँ। तो देखिए यहाँ पे इस पॉइंट जो है ये आपका पी क्यू अगर आर है तो आर क्या डिनोट करेगा, माइनस नाइन बाई एट, और माइनस थ्री है तो ये पहले ही मिल जाएगा, तो वन टू थ्री ये पॉइंट, ये पॉइंट आपका हो गया। एस अगर पॉइंट दे तो एस क्या डिनोट कर रहा है, माइनस थ्री बाई एट। इस तरह का आपको रिप्रेजेंट करना था नंबर लाइन पे, ठीक है। मीन्स इसको देखिए कहाँ कहाँ पे हमने रिप्रेजेंट किया, एक पॉइंट मेरा यहाँ मिला, दूसरा यहाँ मिला, और तीसरा ये आंसर मिला, और चौथा ये मिला, ठीक है, इस तरह का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, two number, two number are in the ratio इतना, if they differ twelve what are the numbers, linear equation in one variable में है। तो देखिए टू नंबर रेशियो में जो तो एक नंबर लिखा है, वन नंबर क्या मानेंगे, वन नंबर आप मान लेना, वन नंबर आपका रेशियो में जब भी दिया तो थ्री एक्स मानना, और अदर कितना मान लेना है, अदर नंबर आपको मानना है टू एक्स, ठीक है, मान लीजिए दोनों का डिफर ट्वेल्व है तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करके डिफर करिए, three x minus two x is equal to twelve, तो यहाँ घटाएंगे तो x is equal to twelve आया। तो what are the numbers, x is equal to twelve आया, लेकिन नंबर निकालना है तो नंबर में निकालने के लिए तुमको पहले ही मल्टीप्लाई करना है। तो फर्स्ट नंबर मतलब वन नंबर कितना हो जाएगा बताइए, वन नंबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा three into twelve that is a thirty six, और अदर नंबर कौन हो जाएगा, ठीक है, अदर नंबर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका two into twelve that is a twenty four, ये आपका। तो देखो ये थर्टी सिक्स और दूसरा ट्वेंटी फोर आपका आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मल्टीप्लाई इतना टू the reciprocal इतना, देखो मल्टीप्लाई करना है तो लिखेंगे माइनस थ्री बाई इलेवन को मल्टीप्लाई करना है इसका रेसिप्रोकल से। सबसे पहले रेसिप्रोकल करिए, तो रेसिप्रोकल करेंगे तो हो जाएगा twenty two by minus nine, ठीक है। अब इसको माइनस माइनस कट गया, थ्री से ये कट गया पूरी तरह से, और ये टू से ये कटेगा, सॉरी इलेवन है ये, इलेवन टू जा डायरेक्ट कट गया, यहाँ पर कुछ नहीं बचा, तो फाइनल आपका आंसर टू बाई थ्री आ गया, समझ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवन हो गया, एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एट नंबर में आपको सोल्व करना है, तो देखिए सबसे पहले वन है, एक्स को एक तरफ ले जाकर लेके आएंगे, या तो इसको सिंपल अभी ऐसे कर सकते हैं, यहाँ पे इस साइड वाला कोई एलसीएम भी ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे नीचे वन है तो वन के नीचे वन समझना है, तो सबसे पहले थ्री और वन का एलसीएम बताओ, थ्री और वन का एलसीएम यहाँ पर थ्री दे देना है। तो यहाँ पर पहला में सिक्स एक्स प्लस वन और वन में थ्री से करना है तो प्लस थ्री हो जाएगा, इक्वल टू यहाँ से आप लिखेंगे x minus three by six, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, इसको छोड़ दीजिए, सिक्स एक्स प्लस में कितना हो जाएगा फोर बाई में three equal to x minus three by six, ये हो गया। अब यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से क्रॉस कर देना। क्रॉस करो तो कितना होगा, देखो यहाँ सिक्स में इससे करोगे तो thirty six x plus twenty four equal to इधर हो गया three x minus nine. Number को एक साइड में लेंगे, इसको लेके आएंगे, इसको इस साइड में लेंगे तो माइनस हो जाएगा। थर्टी सिक्स में से थ्री एक्स घटा देना तो thirty three x equal to इधर से हो गया माइनस नाइन और ये जाएगा तो माइनस ट्वेंटी फोर। तो यहाँ से आपको मिला इधर से thirty three x equal to minus thirty three हो गया ना। तो इस तरह के यहाँ पे एक्स is equal to आगे आपका minus thirty three by thirty three cut के माइनस वन आ गया। तो यही आपका एक्स का वैल्यू माइनस वन आंसर आया, एक्स का वैल्यू माइनस वन आंसर आया, ठीक है। चलिए सेक्शन सी में देखिए क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, टेन रेशनल नंबर निकालना है इसके बीच में। तो देखिए कैसे निकालिएगा, देखिए यहाँ पर सबसे पहले रेशनल नंबर निकालना है ज़्यादा वन से ज़्यादा, तो सबसे पहले डिनोमिनेटर को लाइक करेंगे। तो लाइक करने के लिए देखिए थ्री बाई फाइव और फोर का एलसीएम ट्वेंटी होती है, तो थ्री इंटू फाइव है तो इसको फोर से इंटू करेंगे क्योंकि ट्वेंटी बनाना है, तो इसको ट्वेल्व बाई ट्वेंटी कर देंगे। और दूसरा क्या दिया हुआ थ्री बाई फोर, इसको पाँच से ऊपर भी गुना करना है नीचे भी करना है, तो फिफ्टीन बाई ट्वेंटी हो गया, ठीक है। अगर इसके बीच में ऑलरेडी दो तीन को निकालने के लिए कहते तो ऐसा ही हो जाता, लेकिन हमें निकालना है क्या टेन रेशनल नंबर। तो इसमें आप टेन रेशनल नंबर निकालना है तो दो से गुना भी कर दो से नहीं तीन से गुना कर सकते हैं, चार से गुना कर सकते हैं, या तो टेन से भी गुना कर सकते हैं, ठीक है। तो उससे गुना नहीं, सिंपल हम पाँच से गुना कर लेते हैं ऊपर नीचे। तो ट्वेल्व इंटू फाइव, कोई स्टूडेंट अगर दूसरा नंबर से भी गुना करके आंसर लाया तो उसका भी सही है। तो ट्वेल्व इंटू फाइव और ट्वेंटी इंटू फाइव, तो इसको कर देंगे सिक्सटी बाई हंड्रेड। और दूसरा में क्या हो जाएगा fifteen into five by hundred, अरे ट्वेंटी इंटू फाइव तो हो जाएगा सेवेंटी फाइव बाई हंड्रेड। अब इसके बीच में सेम से सिक्स रेशनल नंबर लिख देना है, सिक्स अति टेन, टेन रेशनल नंबर इसके बीच में कौन कौन आएगा, टेन रेशनल नंबर are लिख देना है कौन कौन। देखिए सिक्सटी और सेवेंटी फाइव के बीच में लिख देना है sixty one by hundred, sixty two by hundred, इस तरह करके आपको टेन को लिख देना है। ये आपका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। उसके बाद एक कंस्ट्रक्शन से दिया हुआ है, कंस्ट्रक्शन से आपको करना है। Construct a parallelogram M और मोर सच क्यू आर इतना, आर ई इतना और यू इतना। एक पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम में क्या होता है देखिए अपोजिट साइड इक्वल होती है तो ओ आर हो जाएगा, जैसे कि रफली मैंने बनाता हूँ मोर, तो एम ओ आर ई, तो मोर है तो देखो M O M O is equal to जितना होगा ई आर के बराबर, तो ई आर कितना देखिए ई आर चार फोर पॉइंट फाइव है, तो हम मान लेते हैं कि एम ओ भी कितना लेंगे। सबसे पहले एक लाइन बनाएंगे यहाँ पे एम ओ, मान लें कि एम ओ बना दिया, यहाँ पे कितना लेना four point five, four point five लीजिएगा, ठीक है। फोर पॉइंट फाइव लेने के बाद यहाँ से एम पॉइंट हो गया, ये हो गया। फिर यहाँ से एम ई, एम ई दिया हुआ है, ओ आर दिया हुआ, ओ आर, ठीक है। तो ओ आर है, ओ आर है, तो यहाँ से आपको क्या करना है, एक यहाँ पर ओ पॉइंट लेते हुए ओ आर को कितना सिक्स सेंटीमीटर ऐसे काटेंगे। आर ई दिया हुआ है, आर ई, आर ई तो हो गया, ठीक है। उसके बाद है एम ई, एम ई दिया हुआ है, नहीं एम ई नहीं दिया, ओ आर के बराबर दिया हुआ है, तो ओ आर सिक्स लेना है, तो जितना एम ई सिक्स होगा उतना ही सिक्स इधर भी करना है। और ई ओ, ई ओ, ई ओ कहाँ होगा, तो एम ओ आर ई, तो यहाँ से ई, यहाँ से यहाँ लेके ऐसे काट देना है सेवन पॉइंट फाइव, ये सेवन पॉइंट फाइव कट गया। इसके बाद ये मिला देंगे। उसके बाद क्या दिया हुआ है आपका, ओ आर, ओ आर, ठीक है, ओ आर तो दे हो गया, ई ओ दे दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से दिया हुआ देखो एम ओ, एम ओ दिया हुआ, एम ओ किसके बराबर, एम ओ दिया हुआ आर ई के बराबर, तो ओ आर यहाँ पे आर है आपका और यहाँ ई बन रहा है, ई पॉइंट मिल गया, तो यहाँ से लेके आपको फोर पॉइंट फाइव काट देना है ऐसे, तो ये कट गया और इसके बाद ये मिला देना है। तो इस तरह का कंस्ट्रक्शन आपका हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में क्या है, the measure of two adjacent angles are in the ratio इतना, find the measure of each parallelogram. देखो पैरेललोग्राम में एडजेसेंट एंगल दिया हुआ है, एडजेसेंट एंगल का सम मान ले कि एक एंगल यहाँ पर थ्री एक्स हो गया, यहाँ टू एक्स हो गया, इसी को एडजेसेंट एंगल कहते हैं। तो एडजेसेंट एंगल में क्या होता है, हम पैरेललोग्राम में जानते हैं कि एडजेसेंट एंगल का सम कितना होता है, वो होता है वन एटी, ठीक है। तो यहाँ से five x is equal to one eighty, तो यहाँ से पहले रेशियो को पार्ट निकाल देंगे, तो यहाँ पर x is equal to one eighty में फाइव से डिवाइड करेंगे तो थर्टी सिक्स आ गया, एक्स का वैल्यू थर्टी सिक्स आएगा। लेकिन आपको कह रहा है कि the measure of two adjacent angle, the find the measure of each of the angle of parallelogram, सब एंगल निकालना, जैसे ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, तो थर्टी सिक्स हो गया। तो पहले ए बताइए, एंगल ए हो गया, थ्री से गुना करना होगा, three into thirty six that is a that is one hundred eight degree हो गया। एंगल बी निकालिएगा तो कितना हो गया टू एक्स, तो टू गुने टू गुने थर्टी सिक्स तो हो गया सेवेंटी टू, ये हो गया। और आपको एंगल ए किसके बराबर होता है, एंगल ए बराबर एंगल सी होता है। वर्टिक ए आपको पता है कि पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, तो डायरेक्ट आप लिख दीजिएगा यहाँ पे प्रॉपर्टी के अनुसार से वन हंड्रेड एट डिग्री। उसी तरह एंगल बी किसके बराबर होगा, एंगल बी बराबर होगा एंगल डी, ये हो जाएगा सेवेंटी टू डिग्री के बराबर। तो इस तरह के आपका आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देखिए, the sum of three consecutive multiples of eleven is three से थ्री सिक्सटी, find the multiples this multiple. तो पहले इलेवन का मल्टीपल्स आपको लेना है, तो इलेवन का मल्टीपल्स क्या क्या होगा ये बताना आपको। तो इलेवन का मल्टीपल्स जब लेंगे तो पहला नंबर क्या होगा, तो पहला नंबर इलेवन एक्स हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा इलेवन एक्स प्लस वन, और तीसरा हो जाएगा बच्चों इलेवन। ये अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है, कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन, देखो इस तरह का इलेवन ये मल्टीपल हो गया सब। और कह रहा है सबका सम कितना है थ्री सिक्सटी थ्री, ऐसे लिख देना था लेट करके। तो इसको देखो यहाँ eleven x eleven x eleven x कितना हो जाएगा थर्टी थ्री एक्स, और यहाँ पर प्लस कितना हो गया इलेवन यहाँ हो गया, और इलेवन ट्वेंटी टू हो गया तो थर्टी थ्री हो गया, is equal to three six three. यहाँ से जाकर घटेगा तो देखिए thirty three x equal to ये घटेगा जाके वहाँ थर्टी थ्री, तो कितना हो जाएगा थ्री थ्री जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा एक्स is equal to, देखिए यहाँ पे three three zero by thirty three करेंगे तो कट के दस आ गया, तो एक्स का वैल्यू दस आया। तो फाइंड इज मल्टीपल, तो पहला मल्टीपल क्या हो जाएगा इलेवन एक्स है, तो पहला मल्टीपल हो जाएगा वन हंड्रेड इलेवन में टेन से करोगे तो वन हंड्रेड टेन। दूसरा जो हो जाएगा टेन और इलेवन, इलेवन इलेवन कितना हो जाएगा eleven into eleven that is a one twenty one, और यहाँ पर बारह में इलेवन करोगे तो वन थर्टी टू हो जाएगा, तो eleven into twelve is equal to one thirty two. तो इस तरह के हमने देख लिया थ्री मल्टीपल ऑफ इलेवन का कंजुगेटिव मल्टीपल ले लिया हमने, ये हो गया। उसके बाद है सेक्शन डी में देखिए, Aman's age is three times his son age, ten years ago he was five times his son age, find their present age. Aman's age is three times his son age, तो सन का एज मान लीजिए एक्स हो गया, सन का एज एक्स हो गया, तो अमन का एज कितना हो जाएगा बताओ, लिखना अमन का एज हो गया थ्री टाइम्स तो थ्री एक्स हो गया, ठीक है। टेन ईयर्स एगो, एगो में क्या होता है, तो एगो में मतलब कि उसके पहले की बात कर रहा है, तो टेन ईयर्स से टेन ईयर्स एगो करेंगे दोनों का एज, तो टेन ईयर्स में क्या लिखोगे, टेन ईयर्स में सन का एज हो जाएगा एक्स माइनस टेन और अमन का एज हो जाएगा कितना, अमन का एज हो जाएगा three x minus ten. But according to यहाँ क्वेश्चन कर रहा है कि ten years ago he was five times his son, son के वेट से फाइव टाइम्स भी है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ लिखोगे तो यहाँ पे अमन का एज पहले लिख लेना three x minus ten equal to यहाँ से फाइव मल्टीपल करना है क्योंकि फाइव टाइम्स है, तो एक्स माइनस टेन लिख देना। इसको सोल्व किया जाए क्या मिलेगा, तो देखिए इसको सोल्व कीजिएगा तो यहाँ से three x three x minus ten equal to यहाँ से फाइव एक्स माइनस फिफ्टी हो गया। सोल्व कीजिएगा, एक्स को इधर लेके चल जाओ, नंबर को इधर लेके आ जाओ, कुछ भी किसी को, तो three x minus five x equal to minus fifty आ जाएगा तो प्लस में टेन हो जाएगा, तो यहाँ से minus two x equal to minus forty, तो यहाँ से x equal to minus में से कट के ट्वेंटी आ गया, एक्स का ट्वेंटी आया। तो फाइंड ईयर प्रेजेंट एज, तो देखिए यहाँ पे सन का एज कितना हो गया, सन का एज ट्वेंटी लिख देना है और अमन का एज हो गया सिक्सटी, ट्वेंटी इंटू थ्री मतलब सिक्सटी ईयर्स, ऐसे ईयर करके लिखना है। तो जिनका ट्वेंटी ईयर्स और सिक्सटी ईयर्स आ रहा है वो सही बनाए हैं। यहाँ देखिए एक फिगर दिया हुआ है, इस फिगर में आपको बताना है क्वाड्रिलेटरल डी आर इतना, डी इतना, ई इतना, इतना है, एंगल ए इतना इतना, तो इसमें से आपको निकालना है। In the given figure both rigs and Q are parallelogram, find the value of x. X निकालना है आपको, एक्स मतलब एंगल निकालना है क्या होगा। और यहाँ पर देखिए पैरेलल भी है, कौन कौन, क्लू सी एल ये आपका ए पैरेलल है और ये पैरेलल है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सेवनटीन है, तो सबसे पहले ये कितना होगा, सेवनटीन हो जाएगा, है कि नहीं। यहाँ से आप देख रहे हैं एंगल ई जो होगा, angle angle C E C E U, C U equal to seventy degree हो गया। उसी तरह यहाँ से देखिए सी हो गया सेवेंटी, ये सेवन, ये आपका एंगल कितना हो गया सेवेंटी डिग्री। उसी तरह आपको यहाँ भी ये भी कह रहा है कि रिस्क है, आर रिस्क भी एक पर, ये भी पैरेललोग्राम है, तो ये एक सौ बीस है, तो एंगल एस क्या हो जाएगा, that is angle K S I, K S I जो हो जाएगा बच्चों वो हो जाएगा आपका एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस घटाओगे, ऐसे करके लिखना, बराबर लिख देना यहाँ पे सिक्सटी डिग्री, ठीक है, सिक्सटी डिग्री। अब ये ट्रायंगल सम में चलेंगे, ट्रायंगल सम में चलेंगे तो आपको पता है एक सेवेंटीन हो गया प्लस सिक्सटीन हो गया और प्लस एक्स हो गया, दोनों तीनों एंगल का सम कितना हो गया एक सौ अस्सी डिग्री। ये ट्रायंगल का काम कर रहा है। तो यहाँ से जोड़ घटाव करने के बाद x is equal to one से वन थर्टी, तो वन एटी में से वन थर्टी घटाइएगा तो फिफ्टी डिग्री। तो ये फाइनल आपका फिफ्टी डिग्री आंसर आ रहा है। जिनका एक्स का वैल्यू फिफ्टी डिग्री है वो सही है। उसी तरह एक लास्ट क्वेश्चन इसमें है, a positive number is a five times another. एक पॉजिटिव नंबर तो पहले लेट कर लेंगे, लेट पॉजिटिव नंबर क्या है, पॉजिटिव नंबर आपका हो गया एक्स मान लिए, सॉरी ये positive number is another, another number पहले मान लीजिए, सॉरी अनदर नंबर मान लेते हैं, नंबर एक्स मान लेते हैं। तो पॉजिटिव नंबर जो हो जाएगा बताइए वो हो जाएगा फाइव एक्स, क्योंकि फाइव गुना है। If twenty one is added to the both the numbers then the non one of the new numbers become twice the other. तो दोनों में पहले ट्वेंटी वन जोड़ना है, तो अनदर नंबर अब नया का नया नंबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा एक्स प्लस ट्वेंटी वन और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा five x plus twenty one. जब ये जोड़ने के बाद देखिए कह रहा है कि एक नंबर जो है न्यू नंबर से ट्वाइस हो जा रहा है, तो ट्वाइस का मतलब ये जो छोटा है ये बड़ा है। दैट मीन आप ऐसे इक्वेशन लिखिएगा कि five x plus twenty one is equal to two into x plus twenty one. देखिए हमने ट्वाइस कर दिया, दो से गुना, इसको सोल्व करिएगा तो five x plus twenty one equal to two x plus forty two. Solve कीजिएगा तो फाइव एक्स में से टू एक्स गया तो इधर थ्री एक्स हो जाएगा, और इधर फोर्टी टू में से ट्वेंटी वन गया तो ट्वेंटी वन हो गया, तो एक्स का वैल्यू यहाँ पे सेवन आ गया, एक्स का वैल्यू सेवन। तो what are the numbers, number आपको निकालने कह रहा है, तो नंबर हमने क्या किया था, वही नंबर माना था, तो यही सेवन हो गया, तो ये सेवन नंबर आपका राइट आंसर हो गया। तो इस तरह के सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन देख लिए। आई होप सारे क्वेश्चन आपके अच्छे बने होंगे और मार्क्स अच्छे आ रहे होंगे। और प्लीज़ हमारे चैनल के पे नया है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह बेनिफिशियल वीडियो हम डालते रहेंगे, आप लोग कमेंट करेंगे तो। और हमारे चैनल के थ्रू रेगुलर कोर्स के लिए कमेंट कर सकते हैं। हमारे चैनल पे रेगुलर कोर्स कराया जाता है मैथ और साइंस का। Thank you.